नमस्कार, मैं Ravish Kumar. सुप्रीम कोर्ट में आज रामदेव को बहुत फटकार पड़ी है, बहुत ही ज़्यादा, इतनी कि मेरी भी आवाज़ धीमी हो गई है। कोर्ट की टिप्पणियां सुनकर तो रामदेव अनुलोम-विलोम ही भूल गए होंगे, सांसें जहां होंगी वहीं अटकी रह गई होंगी। आपसे भी गुजारिश है कि सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों का ठीक से पालन कीजिए। ठीक है कि पिछले 10 साल में राजनीतिक कारणों से माहौल ऐसा बन गया है कि कोर्ट को भी लोग हल्के में लेने लगे हैं। सरकार समर्थक तो खासकर अपने आप को कोर्ट ही समझने लग जाते हैं, लेकिन आप यानी आम जनता ऐसी बुरी आदतों से बाज आएं, वरना एक दिन रामदेव वाली हालत हो जाएगी। किसी जस्टिस की नज़र पड़ गई तो छुपने के लिए जगह नहीं मिलेगी। आज सुप्रीम कोर्ट में केवल रामदेव को फटकार नहीं पड़ी है, बल्कि उन्हें बचाने के प्रयास में उत्तराखंड सरकार और ड्रग इंस्पेक्टर भी लपेटे में आ गए। कोर्ट ने कहा कि उन्हें भी तुरंत निलंबित कर देना चाहिए, ड्रग इंस्पेक्टरों को। दूसरी बार माफीनामा लेकर आए रामदेव, लेकिन आप सोचिए कि किस तरह से लाए कि अदालत और ज़्यादा नाराज हो गई। इस वीडियो को करते हुए लग रहा है कि कहीं रामदेव हम ही से ना नाराज हो जाएं, लेकिन रामदेव का बचाव आज बीजेपी भी नहीं कर रही है, जो केजरीवाल के मामले में हर बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आ जाती है कि कोर्ट ने कुछ तो देखा होगा, अपराध तो हुआ ही होगा, तभी तो जमानत नहीं मिली है। वही बीजेपी अब रामदेव के बारे में कहने आ जाए, क्यों नहीं कह पा रही है।
कोर्ट ने आज बहुत स्पष्ट कहा है कि जो बयान दिए गए हैं वो कोर्ट के सामने दिए गए बयान हैं, तो वो पूरी तरीके से वैलिड है। और पुनः मैं कह रहा हूं, यही सब तो बातें कहते थे। अभी जो मैंने आपको ऑब्जर्वेशन सुनाया उसमें क्या है कि उनका कहना है कि they are having enough evidence, यानी पर्याप्त साक्ष्य और मटेरियल मौजूद है इस बात पर विश्वास करने के लिए कि वो इन्वॉल्व थे, और कहां रखा है उस पे तो मैं कहना चाहूंगा यही तो पता लगाना है।
बीजेपी इस केस में ऐसी दूरी बना रही है इस तरह से जैसे रामदेव congress के लिए प्रचार किया करते थे, उनकी नजदीकियां congress के नेताओं से रही है।
रामदेव जी, आज सुप्रीम कोर्ट ने जो टिप्पणी कही उस पर क्या कहेंगे? रामदेव जी, सुप्रीम कोर्ट ने जो टिप्पणी की है, बालकृष्ण जी, आपने हलफनामे में जानकारियां गलत दी।
सुप्रीम कोर्ट में वरिष्ठ वकील मुकुल रोहतगी लगता है आज बहुत ही कमजोर केस की पैरवी करने आ गए। रामदेव और आचार्य बालकृष्ण के हलफनामे के आधार पर कहने लगे कि बिना शर्त माफी मांगी गई है, मगर कोर्ट ने उस चालाकी को पहले पकड़ लिया। जस्टिस हिमा कोहली ने कहा कि कोर्ट के कहने के पहले अवमानना की ये दोनों आरोपी अपना हलफनामा नए सिरे से लिखकर नहीं भेज सके।
भेजा भी तो पहले मीडिया को, बाद में हमें मिला। इस पर मुकुल रोहतगी ने कहा कि यह तो रजिस्ट्री का काम है, हमने भेज दिया था। जस्टिस एहसानुद्दीन अमानुल्लाह ने कहा कि आपने अंडरटेकिंग का जानबूझकर उल्लंघन किया है, हलफनामे में हमें धोखा दे रहे हैं, किसने तैयार किया है इस हलफनामे को, हम इसे स्वीकार नहीं करेंगे, आप इसके बाद कार्रवाई के लिए तैयार रहिए। कोर्ट का रुख भांप कर मुकुल रोहतगी ने कहा कि सुनवाई अगले हफ्ते होनी चाहिए, तो कोर्ट ने कहा आप इतने वरिष्ठ वकील हैं, यह कहना कि उनसे गलती हुई है काफी नहीं, पूरे समाज में संदेश जाना चाहिए, यह कानून का उल्लंघन है। जब सरकार ने आपसे विज्ञापन लेने के लिए कहा तो आपने कहा कोर्ट ने हमें नहीं रोका है, यह बात तो पूरी तरह से गलत है।
baba ramdev क्या कहेंगे जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है?
रामदेव ने ऐसी हरकत क्यों की? जब इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने ऐतराज किया तभी उन्हें सुनना चाहिए था, समझना चाहिए था। जब सुप्रीम कोर्ट सख्त हुआ तब भी उनके पास मौका था कि वे अपने व्यवहार में बदलाव ला सकते थे, लेकिन नहीं लाए। नवंबर में कोर्ट ने कहा अगर patanjali ने भ्रामक विज्ञापन बंद नहीं किए तो हम हर उस प्रोडक्ट पर एक करोड़ का जुर्माना लगाएँगे जो इलाज का झूठा वादा करता है। उस समय रामदेव ने कोर्ट को वचन दिया कि भ्रामक विज्ञापन नहीं जारी करेंगे, लेकिन तब उसके बाद उन्होंने ऐसा क्यों किया, क्यों विज्ञापन दिया? क्या तब रामदेव को लगा होगा कि उनका कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता है? रामदेव के यहां मंत्री और मुख्यमंत्रियों की लाइन लगी रहती है। ऐसे में कोई भी अपने को प्रशासन, सरकार और कानून से ऊपर समझ सकता है। आजकल वैसे भी गोदी मीडिया ऐसे लोगों से सवाल तो करता नहीं, तो पब्लिक में भी इन सवालों को लेकर जवाबदेही तय नहीं होती। हर स्तर पर सार्वजनिक मर्यादाओं का कचूमर निकाल दिया गया है। शायद इसी हनक में रामदेव को लगा होगा कि उनका क्या ही कोई बिगाड़ लेगा। वे जहां से बोलना शुरू करेंगे टीवी चैनल वहीं से लाइव दिखाना शुरू कर देंगे। जिस तरह से पिछले दस साल में सरकारी महकमों और संस्थाओं का हाल हुआ है, बड़े-बड़े पदों पर बैठे लोग संविधान और कानून का पालन कम, बीजेपी का काम ज्यादा करने लगे हैं। ऐसे माहौल में रामदेव क्या किसी को भी लग सकता है, वे जो भी चाहें कर सकते हैं, सब कुछ उनकी जेब में है। रामदेव ने आज एक नागरिक के रूप में भी शर्मसार किया और योग गुरु के रूप में भी। जिस patanjali के नाम पर उनकी कंपनी सैकड़ों करोड़ों रुपए का कारोबार करती है, लगता है रामदेव उसी patanjali के पांच सूत्र भूल गए। ये पांच सूत्र है सत्य, अहिंसा, आस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। पहला तो सत्य ही है, लेकिन patanjali नाम से कंपनी बनाई, चीज सामान बेचने लगे तो विज्ञापन में भ्रामक दावे करते हुए पकड़े भी गए, सत्य का ही पालन नहीं कर सके।
जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस अमानुल्लाह की बेंच के सामने रामदेव के बड़े बड़े वकील और उत्तराखंड सरकार के वकीलों की फौज के पास कोई जवाब नहीं मिला। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि इस केस से जुड़े तीनों ड्रग इंस्पेक्टर को तुरंत ही सस्पेंड कर दिया जाना चाहिए। इनकी जगह नया अफसर नियुक्त हो और वो मामले की जांच करे। जिन अफसरों ने राज्य सरकार के दबाव में यह खेल खेला, सोचिए आज वे भी सोच रहे होंगे कि उन्हें कोई बचाने नहीं आया। पिछले दस साल में न जाने कितने अफसर इस तरह का गुनाह कर बच गए, लेकिन कोई बात नहीं, उत्तराखंड के ड्रग इंस्पेक्टर के निलंबन से इतना तो रास्ता बन ही गया कि कोर्ट में फंसे तो नेताजी काम नहीं आएंगे। अदालत के सख्त सवालों से पता चल रहा था कि सरकार के स्तर पर चीजें किस तरह मैनेज कर ली जाती हैं। अदालतें भी अनदेखा करने लगी हैं, मगर आज सुप्रीम कोर्ट ने सारा खेल पकड़ लिया और पर्दाफाश कर दिया। जस्टिस एहसानुद्दीन अमानुल्लाह ने कहा कि यही कारण है कि सुप्रीम कोर्ट का मजाक उड़ रहा है और लोग कह रहे हैं कि हम अज्ञानता के महलों में रहते हैं, अफसरों को जवाबदेह होना चाहिए। यह कोई साधारण टिप्पणी नहीं है। रामदेव 2014 में नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने तक उनकी राजनीतिक अभियान के केंद्र में दिखाई देते थे। उसके बाद धीरे-धीरे केंद्र से दूर जाने लगे, मगर मोदी की विचारधारा वाली राजनीति में ही अपनी नैया चलाते रहे। आज वही रामदेव सुप्रीम कोर्ट के सामने अपने झूठ का बचाव नहीं कर पा रहे थे, माफी मांग रहे थे, मगर अदालत उनकी माफी पर यकीन नहीं कर रही थी और काफी नहीं मान रही थी। जब खुद को धर्मगुरु और योग गुरु कहलाना पसंद करते हैं तो इतना तो ध्यान रखना चाहिए था कि patanjali के विज्ञापनों में भ्रामक और झूठे दावे ना किए जाएं। कोर्ट ने एक बार चेतावनी दे दी तो फिर से विज्ञापन नहीं जारी करना चाहिए था। रामदेव योग के बल पर नैतिक शक्ति प्राप्त कर सकते थे, मगर बाजार की शक्तियों के प्रलोभन में झूठ बोल गए। अहंकार हावी हो गया। यही नहीं, कोर्ट ने कहा कि patanjali के एमडी और रामदेव ने विदेश यात्रा के झूठे दावे किए ताकि न्यायालय के सामने उपस्थित होने से बच सकें। यहां आस्था आहत हुई, ना इसे लेकर कोई आफत आई। रामदेव को भी सोचना चाहिए यह सब कैसे हुआ, क्यों हुआ। 2 अप्रैल को जब रामदेव और आचार्य बालकृष्ण मौखिक रूप से माफी मांगने आए, उस दिन बहुत फटकार पड़ी थी। कोर्ट ने कहा था कि अनमने तरीके से माफी मांगी जा रही है। 10 अप्रैल को लिखित रूप से माफीनामा लाने के लिए कहा गया। हाल के दिनों में जितने भी चर्चित केस रहे हैं, किसी में भी ऐसी क्लास नहीं लगी जैसी रामदेव के केस में लगी है। आप भी जीवन में ऐसा कुछ भी ना करें कि कोर्ट के सामने ऐसी फटकार सुनने की नौबत आ जाए। उत्तराखंड के ड्रग इंस्पेक्टर को भी लगा ही होगा, baba ramdev हैं, कोई क्या बिगाड़ लेगा। लेकिन जब कोर्ट की खबर उन तक पहुंची होगी तो थर-थर कांप रहे होंगे देहरादून में। अब उन्हें सस्पेंड होना पड़ेगा। जस्टिस अमानुल्लाह ने कहा कि छह-छह बार उल्लंघन हुआ है, मगर लाइसेंस अफसर चुप ही रहा, उसने कोई रिपोर्ट तक नहीं लगाई, इसे तुरंत सस्पेंड कर देना चाहिए। जस्टिस हिमा कोहली ने कहा कि क्या ये लापरवाही नहीं है? क्या इस तरह से ड्रग इंस्पेक्टर काम करता है? हम क्यों ऐसा ना समझें कि आपकी मिली भगत है? आपने सारे पत्र लिखे हैं, कोई मरे तो मरे, लेकिन हम केवल चेतावनी देते रहेंगे। उत्तराखंड के फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के joint director doctor Mithilesh Kumar से तो जवाब नहीं दिया जा रहा था। हाथ जोड़कर माफी मांगने लगे, कहा कि मुझे बख्श दीजिए, मैं तो इस पद पर जून 2023 में आया हूं, मेरे आने के पहले यह सब हुआ है। तब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 2018 से आज तक राज्य लाइसेंसिंग प्राधिकरण हरिद्वार के संयुक्त निदेशक का पद संभालने वाले सभी अधिकारी भी अपनी ओर से निष्क्रियता बताते हुए हलफनामा दाखिल करेंगे। यानी उनके पहले जो इस पद पर थे उन्हें भी हलफनामा दायर करना होगा। अब पहले के अफसरों को फाइल करनी होगी कि तीन साल तक उन्होंने क्या किया। पद पर आकर मनमानी करने, लापरवाही करने और तबादले के बाद उससे मुक्त हो जाने के नाम पर मौज करने वाले अफसरों के आज होश उड़ गए होंगे। अब उन्हें लग रहा होगा कि रामदेव के खिलाफ एक्शन क्यों नहीं लिया, कहीं राष्ट्रवाद से ज्यादा प्रभावित तो नहीं हो गए थे। उत्तराखंड के लाइसेंसिंग प्राधिकरण की तरफ से जो हलफनामा दायर किया गया था, जस्टिस अमानुल्लाह ने उस पर भी बहुत कड़ी टिप्पणी की और कहा कि इस तरह के जवाबों को स्वीकार कर लिया जा रहा है, इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट का भी मजाक बन रहा है। इस मामले में राज्य भी अफसरों के साथ मिला हुआ था। आपको नया लाइसेंसिंग अफसर नियुक्त करना होगा जिनका इससे कोई संबंध ना हो। एक स्तर पर जब उत्तराखंड सरकार के वकील ने बॉम्बे हाईकोर्ट के आदेश का हवाला दिया, तब जस्टिस हिमा कोहली पूछ बैठी कि किसने कहा है कि ड्रग एंड रेमेडीज एक्ट को बॉम्बे हाईकोर्ट ने स्टे कर दिया है। उत्तराखंड सरकार की तरफ से दलील पेश की जा रही थी कि विज्ञापन में केवल इशारा भर किया गया था ताकि लोग आयुर्वेद से जुड़ें। इस पर भी सुप्रीम कोर्ट नाराज हो गया और सवाल करने लगा कि जैसा ये पहले हैं जिन्होंने आयुर्वेद की दवा बनाई हो। रामदेव का केस बता रहा है कि उन्हें अभी भी समझ में नहीं आ रहा है कि अदालत के सामने उनका झूठ पकड़ा गया है। रामदेव को आज बड़े-बड़े वकील भी राहत नहीं दिला सके। क्या यह उनका बुरा दिन है? उनके एक बुलावे पर बीजेपी शासित राज्यों के कितने ही मुख्यमंत्री चले आते हैं, लेकिन रामदेव आज कोर्ट से कब निकल गए, कई कैमरे वाले हाथ ही मलते रह गए, मतलब उनका कोई बयान नहीं मिल सका। इस मामले में अगली तारीख 16 अप्रैल को पड़ी है। नमस्कार, मैं ravish kumar.